नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज एक बार फिर से हम लोग दर्शकों के प्रश्न और उत्तर श्रृंखला के एक महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानेंगे और इनके उत्तरों के माध्यम से लाभान्वित होंगे और कई लोगों के मन में जो शंका है उसे दूर कर। तो आज के जो प्रश्न है वो इस प्रकार से हैं। एक साधक ने पूछा है कि माता जगदंबा ने ही अखंड कोटि ब्रह्मांडों और त्रिदेवों की रचना, तो फिर माता ने मनुष्य अन्य प्राणियों में केवल पुरुष को ही नारी से बलशाली क्यों बनाया, स्त्री को क्यों नहीं? अगर हम किसी जरूरतमंद इंसान को धन या किसी प्रकार से मदद करें तो क्या उनका पाप हमें अपने ऊपर लेना होता है? जब भगवान शिव ने सभी मंत्र और साधनाओं के ऊपर प्रतिबंध लगाया था तो अभी के युग में साधना में कुछ लोगों को सिद्धि क्यों मिलती है? यक्ष यक्षिणी पाताल लोक में स्थित हैं, जब यक्ष और यक्षिणी अप्सराओं से ज्यादा ताकतवर हैं। मैंने सुना है कि माता जगदंबा की अपनी एक लोक है जंबूदीप। एक बार त्रिदेव और माता जी यानी कि नारद जी माता के लोक में घूमने गए थे, तब त्रिदेव और नारद जी स्त्री रूप में परिवर्तित हो गए थे। इसका क्या रहस्य है, कृपया विस्तार से बताइए। मैं माता और भोले बाबा की पूजा करता हूँ, तो कुछ लोग कहते हैं कि शिव ने तो अपनी ही माँ सा विवाह किया था, यानी अपनी माता से ही उन्होंने विवाह किया। तो यह बात सुनकर बड़ा दुख होता है। कृपया बताएं कि मैं उन लोगों को क्या जवाब दूं। मुझे पता है कि यह सब माता की ही महिमा है, लेकिन फिर भी समझ में नहीं आता है कि उन लोगों को कैसे समझाऊं। तो चलिए आज के इन प्रश्नों को जानते हैं। सबसे अंतिम प्रश्न को मैं सबसे अंतिम में विस्तार से बताऊंगा। तो चलिए पहले प्रश्न से शुरू करते हैं। पूछा गया है कि माता जगदंबा ने ही अखंड कोटि ब्रह्मांडों और त्रिदेवों की रचना की है, तो फिर माता ने मनुष्य और अन्य प्राणियों में केवल पुरुष को ही नारी से बलशाली क्यों नहीं बनाया, स्त्री को क्यों नहीं बनाया, मतलब पुरुष को क्यों बनाया है? देखिए, पहली बात तो ये एक प्रकार से स्वयं को गलत धारणा में रखना है कि कहीं भी स्त्री या पुरुष में कोई ज्यादा बलशाली होता है। देखिए, बलशाली होने का क्या अर्थ? वास्तव में बलशाली व्यक्ति मन से होता है, अपने कार्यों से होता है। अगर आप एक छोटे बच्चे को जिसकी उम्र 10-12 साल हो, उसे एक असली वास्तविक गन पकड़ा दीजिए और उसे कहिए तुम गोली चलाना सीख लो, और वो गोली चलाने लगे, सामने एक बलशाली पुरुष हो जो कि अखाड़े में लड़ता हो और जो एक ही हाथ से दो लोगों की गर्दन दबोच सकता हो, वह तेजी से दौड़ता हुआ उस बालक को मारने के लिए आए और बालक को यह कहा जाए कि तुम गोली चला। ऐसे में जीत किसकी होगी? निश्चित रूप से बलवान पुरुष की जीत नहीं होगी, जीत होगी उस बालक की, क्योंकि वह गोली से तब तक उसके शरीर को इतने छेद देगा कि वह व्यक्ति मारा जाए। तो कहने का मतलब क्या है, असल में हमारे यहाँ जो अधिक बलशाली हो हमेशा स्त्री ही रही है, क्योंकि जीवन देने का कार्य स्त्री का ही होता है। पुरुष कभी भी किसी बालक या बालिका को जन्म नहीं देता। जो अपने शरीर में नए जीव को लेकर आए और नए एक जीवन को प्रदान कर सके, अधिक बलशाली वही हो। लेकिन हमारे यहाँ एक संपत्ति, एक परंपरा चली आ रही है, सिर्फ हमारे ही देश में नहीं पूरे संसार में है कि स्त्रियों को यह कार्य करना होता है, इसलिए उनको घर के कार्य सौंपे, क्योंकि स्त्री के पास बालक रहेगा या बालिका रहेगी तो उसे उसकी रक्षा, सुरक्षा, दूध पिलाने से लेकर सारे कार्य करने, इसको देखते हुए ही घर के सारे कार्य स्त्रियों को सौंप दिए गए। घर के कार्य बहुत सरल होते हैं, लेकिन घर के बाहर के कार्य हमेशा कठिन होते हैं, क्योंकि वहां पर परिश्रम अधिक होता है। समय के साथ में धीरे-धीरे इसी कारण से पुरुष अधिक बलशाली होता चला गया शरीर के रूप, क्योंकि बाहर के काम कठिन कार्य थे, घर के कार्य छ-, बहुत छोटे-छोटे और हालांकि वो संख्या में उतने ही होते हैं, लेकिन वो सरल होते हैं। तो इस वजह से शरीर का जो विकास है, शरीर की जो शक्ति का विकास है, वह स्त्रियों में कम होता चला गया। और फिर घर में रहने के कारण स्त्रियां धीरे-धीरे नाजुक होती चली, शरीर से पुरुष बलवान होता चला गया। जन्म लेते समय जब कोई बच्चा लड़का या लड़की के रूप में पैदा होता है तो आप खुद ही देखिए कि एक लड़की और लड़का दोनों बराबर बलशाली पैदा होते हैं। यहाँ तक कि कुछ जगह तो देखा गया है कि लड़कियां ही जब छोटी होती हैं तो ज्यादा एक्टिव, शक्तिशाली होती हैं, लेकिन समय के साथ में उनमें बदलाव होता चला जाता है। तो इसलिए ये कहना कि स्त्री को बलशाली नहीं बनाया गया ये गलत है। हाँ, हमने उन्हें उनके बल को कम कर दिया क्योंकि वह सारे कार्य उनके रोक दिए गए बाहर जाने वाले, इसीलिए शारीरिक रूप से पुरुष थोड़ा सा बलवान ज्यादा हो जाता है। ये हमारे समाज की परिस्थिति के कारण ऐसा हुआ है। अब अगला प्रश्न पूछा है कि अगर हम किसी जरूरतमंद इंसान को धन या किसी प्रकार की मदद करते हैं तो उसका पाप हमारे ऊपर लगता है क्या? देखिए, अगर आपने किसी व्यक्ति की मदद की है और सच में उसे आवश्यकता थी, आपने समझा उस बात को, तो निश्चित रूप से आपको पाप की जगह पुण्य प्राप्त होगा। लेकिन अगर कोई आपको व्यक्ति मिलता है सड़क पे जो बेचारा कह रहा है कि मुझे कुछ रुपए दे दो, मेरे पास कपड़े भी नहीं हैं, मेरे पास धन भी नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, और तब आपने उसे कुछ पैसे उधार या सीधे-सीधे दान कर दिए, पैसे लेकर के वो सीधे शराब की दुकान पे चला गया, उसने शराब पी ली, उसके बाद अपने परिवार में झगड़ा किया, मारा पीटा बाकी लोगों को, बच्चों को, तो इस अवस्था में आपके उस धन का पाप आपके ऊपर लगेगा। इसीलिए कहा जाता है दान सोच समझ करके अपने आध्यात्मिक गुरु को, ऐसे जीवों को जिनको भोजन की आवश्यकता है, ऐसे कन्याओं को जो कि आपकी कोई, अ, पाप कर्म नहीं कर रही हैं, ऐसी चीजों को दान देना चाहिए जिनसे आपको निश्चित रूप से आपका लाभ हो, आपको पुण्य की प्राप्ति हो, ना कि पाप की प्राप्ति हो। तो हमेशा धन देने से पहले या फिर किसी भी प्रकार की मदद करने से पहले यह भी देख लीजिए कि इसके कर्म के कारण आपके ऊपर कोई प्रभाव बुरा तो नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपका जो सहभागिता है वह किसी भी प्रकार की हो, अगर वह गलत सहभागिता है तो वह बहुत बुरा कर्म हो जाता है। ठीक ऐसे ही जैसे कि अगर, अ, आजकल हम लोग ये भी बहुत देखने में आ रहे हैं कि कई धन जो होते हैं वह आतंकवादी गतिविधियों में यूज हो। तो आपने अगर किसी भी प्रकार से, चाहे वो बिटकॉइन हो या फिर किसी अन्य माध्यम से, आपने ऐसे काम किए जिसका उपयोग या धन का उपयोग बाद में बुरे कामों में हो रहा है, तो आपको पाप लगेगा, अन्यथा आपको पुण्य की प्राप्ति होती। इसीलिए कहा जाता है कि कहीं भंडारा कराना, अपने गुरु को दान देना, इसके अलावा लोगों की मदद करना, गरीबों की, उन्हें कपड़ा इत्यादि देकर, तो ऐसी स्थितियों में या फिर गाय वगैरह को भोजन कराना, ये सब पुण्य के काम हैं, क्योंकि यहाँ पर हम सामने देख रहे हैं कि उस चीज का उपयोग व्यक्ति कैसे करे। अब अगला प्रश्न आपने पूछा है कि जब भगवान शिव जी ने सभी मंत्र और साधनाओं के ऊपर प्रतिबंध लगाया हुआ है, तो अभी तक के युग में साधना में कुछ लोगों को सिद्धि क्यों मिलती? देखिए, भगवान शिव ने सभी मंत्रों के ऊपर कीलक लगाया हुआ है, यानी उसे बैंड किया हुआ है। केवल जो योग्य हो, जो उस लायक हो, जिसका उद्देश्य जनता का कल्याण हो, जो स्वार्थ के लिए नहीं बल्कि जनमानस के कल्याण के लिए उन कार्यों को करेगा, ऐसे लोगों को अवश्य ही भगवान शिव सिद्धि का वरदान प्रदान करते हैं और वह खोल देते हैं उस प्रतिबंध को उसके लिए। लेकिन यह सिर्फ उसी के लिए खुलता है जो वास्तव में हर प्रकार से उनकी परीक्षा में सफल होता है। काम, क्रोध, मद, मोह, लोभ इत्यादि समस्त विकारों से रहित होता है, देश और समाज के लिए कार्य करना चाहता है और सबका कल्याण करना चाहता है, वास्तविक राह दिखाना चाहता है। हमारे यहाँ वर्ण और आश्रम व्यवस्था थी, तो आश्रमों में निवास करता हुआ व्यक्ति मोक्ष की ओर जाने वाला हो, ऐसे मार्ग को बताने वाला, ऐसी लोगों के ऊपर निश्चित रूप से ईश्वर की कृपा रहती है और उन्हें सिद्धियों की भी प्राप्ति होती है। जो भी इन चीजों का गलत उपयोग करेगा या गलत लोगों को देने की कोशिश करेगा, तब भी उसकी सिद्धि नष्ट हो जाती है। इसी प्रकार अब आपने अगला प्रश्न पूछा है कि यक्ष यक्षिणी लोक पाताल में स्थित, जब भी यक्ष और यक्षिणी अप्सराओं से ज्यादा ताकतवर क्यों है? देखिए, यक्ष और यक्षिणी का लोक पाताल है, यह आपकी गलतफहमी है। यक्ष यक्षिणी अलग ही लोक में निवास करते हैं और जिन असुरों की आप बात कर रहे हैं उनको यक्ष यक्षिणी से अलग रखना चाहिए। तो यक्ष और यक्षिणी जो हैं वह कई ज्यादा शक्तिशाली होते हैं अप्सराओं इत्यादि से, क्योंकि इनके साथ में पूजन जुड़ा हुआ है। देखिए, जब ब्रह्मा जी ने एक एक को अपना कर्तव्य सौंपा था तो उसमें राक्षसों ने कहा था हम रक्षण करेंगे इसलिए हम राक्षस होंगे, और यक्षों को कहा था कि आप यक्षण करेंगे अर्थात पूजन करेंगे, पूजा करेंगे। इसी वजह से यक्ष यक्षिणी पूजा पाठ स्वीकार करते हैं, खुद भी करते हैं और स्वीकार भी करते हैं। इसी कारण से उनकी शक्तियां कई ज्यादा होती हैं, उनके पास कई तरह की जादुई शक्तियां होती हैं, तो इसीलिए यक्ष यक्षिणी अधिक शक्तिशाली होती। और आप इसी से अनुमान लगा लीजिए कि यक्ष लोक के राजा, जिन्हें हम कुबेर कहते हैं, जो यक्ष राज कहलाते हैं, यानी यक्षों के राजा कहलाते हैं, वह स्वयं देवताओं के कोषाध्यक्ष भी हैं, यानी कि धन का सारा सम, जितना भी सारी shakti है स्वयं सब यक्ष के पास रहता है, यानी यक्षराज कुबेर के पास धन है, तो सारा धन जो होता है इन्हीं के पास रहता है, इसलिए देवता तक इनसे धन मांगते हैं। अगर किसी पर प्रसन्न हो जाए, यानी कोई भी व्यक्ति आ, कोई भी बड़ी देवी देवता या शक्ति जब धन देने की बात करता है तो वह यक्षराज के पास जाता है और वही धन उन्हीं से दिलवा, इसीलिए वो कहीं ज्यादा शक्तिशाली हैं। तो ये जो पाताल लोक वाली स्थिति है, यह आपके जो असुर हैं और उनमें जो नीचे की अन्य तक श्रेणी है जिसमें नाग इत्यादि शक्तियां हैं, वह पाताल में निवास कर। अब अगला प्रश्न आपने पूछा है कि मैंने सुना था कि माता जगदम्बा का अपना एक लोक है, जंबूदीप। एक बार त्रिदेव और नारद जी माता के लोक घूमने गए, तब त्रिदेव नारद जी स्त्री रूप में परिवर्तित हो गए। देखिए यहाँ पर आपने जो जंबूदीप लिखा है इसके बजाय इसे मणिद्वीप कहेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा, क्योंकि जंबूदीप तो भारत हो गया आपका। तो ये जो मणिद्वीप है या देवी का एक लोक है जिसमें हम माता त्रिपुर सुंदरी को मानते हैं और उनके कई स्वरूप हैं अलग-अलग स्वरूपों में, जहां पर उनका खुद का निवास होता है कि साकार स्वरूप है माता त्रिपुर सुंदरी स्वयं। तो जब वहां पर कोई भी शक्ति प्रवेश करती है तो वह स्त्री शक्ति बन जाती है, क्योंकि सब उन्हीं के ही ऊर्जा से बने हुए हैं, उन्हीं की ऊर्जा शक्ति से हैं। इसी कारण से वहां पर जाने ते ही वह प्रकृति स्वरूप हो जाते हैं। प्रकृति का मतलब होता है जो आपकी रचना है, जैसे परमात्मा की रचना है, वह रचना होने के कारण आप अगर उनके क्षेत्र में प्रवेश करेंगे तो आप भी प्रकृति हो जाएंगे, क्योंकि प्रकृति पर ही सारी क्रियाएं होती हैं, सारी लीलाएं होती हैं और समस्त प्रकार की जो भी क्रियाएं हैं सब। इसी कारण से नारद जी, त्रिदेव यानी कि ब्रह्मा विष्णु महेश, तीनों के तीनों वहां पर जाकर स्त्री स्वरूप हो जाते हैं। और यह अपने आप में एक दुर्लभ सत्य है। माता पराशक्ति की सामर्थ्य का एक प्रदर्शन है माता त्रिपुर सुंदरी स्वरूप में, या फिर माता के विंध्यवासिनी स्वरूप में, या फिर माता अन्य अन्य विभिन्न प्रकार की लीलाओं में अलग-अलग बार ये चीज देखने में आती है कि जब उनके लोक में कोई भी पुरुष शक्ति प्रवेश करती है तो वो भी स्त्री हो जाती है, क्योंकि रचना जो ब्रह्मांडों की हो, चाहे वहां पर किसी प्रकार की क्रियाएं होती हों, वह सब शक्ति से ही उद्गम होता है और वह मूल शक्ति जो है जिसे हम पराशक्ति कहते हैं, वहीं से सब कुछ निकला हुआ है। इसी कारण से जब पुरुष शक्ति भी वहां पर प्रवेश करती है तो वह भी स्त्री के रूप में परिवर्तित हो जाती है। यह महान रहस्य है, क्योंकि रचना का कार्य जो है वह स्त्री के माध्यम से ही होता है। और आप देखते भी हैं कि जगत में कहीं भी चले जाइए कि दो ही जातियां ईश्वर ने बनाई। हम लोगों ने जातियों को अलग-अलग भागों में बांट लिया समाज में, ये हमारी मूर्खता है। इसीलिए विदेशी लोग हम पर शासन भी करके चले गए, क्योंकि जातियों में बटा हुआ हमारा देश कभी भी एक नहीं हो पाया। आज भी 6000 जातियां हैं और 6000 को अगर भाग देंगे आप अपनी जनसंख्या से तो फिर आपकी अपने आप अपने ही देश में आप अल्पसंख्यक हो जाते। तो इस बात की वजह से हालांकि ईश्वर की तरफ से तो केवल दो ही जातियां बनाकर भेजी जाती हैं, एक होता है स्त्री जाति और एक होता है पुरुष जाति, और दोनों भी इतने एक दूसरे से जुड़े हैं कि उन दोनों के मिलन के बिना यह संसार भी नहीं चल सकता है। इसीलिए ये जो प्रकृति है उसे माँ कहा जाता है, जो देने वाली है। भोजन से लेकर के आपके हर एक चीज की व्यवस्था वही करती है। देखिए, जमीन पे ही आपका कोई भी अन्न उगता है, पैदा होता है, वही हम खाते हैं, इसीलिए धरती हमारी माता है। वही हमारे लिए जल की व्यवस्था करती है, जिस जल को हम पीते हैं, इसलिए नदियां भी हमारी माता हैं। हवा जो बहती है, वह पवन जो प्रकृति ही उत्पन्न करती है, वह भी हमारी माता ही है। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि हर प्रकार से देने वाली जो प्रकृति है वह माता है, इसीलिए हम उन्हें माता कहते हैं। तो हर प्रकार से वो स्वयं व्यवस्था करती है प्रत्येक पैदा होने वाले जीव जंतु या कोई भी चीज हो उसके लिए, इसीलिए वह माता है। और इसीलिए उनके क्षेत्र में जो भी प्रवेश करेगा वह स्वयं रचना का ही एक भाग होगा। ठीक वैसे ही जैसे कि आपने देखा होगा एक पौधा उगता है, उस पौधे को खाते हैं शारीरिक या यूं ये कहिए कि जो वनस्पति खाने वाले जानवर होते हैं, जिनको शाकाहारी जीव कहते हैं। इन्हीं शाकाहारी जीवों को मांसाहारी जीव खाते हैं और यही मांसाहारी जीव अपने मल का त्याग करते हैं। वो जाकर मिट्टी में मिलता है, जिसमें पहले यानी कि जो पौधा या पेड़ है उसका बीज इसी खाद से अंकुरित होता है। तो ये पूरी प्रक्रिया प्रकृति ने बनाई हुई है कि हर एक दूसरे पर पूरी तरह से निर्भर है और हम एक दूसरे के बिना कुछ भी नहीं है। केवल एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना हमारी सबसे बड़ी shakti का परिचायक होता है। इसीलिए माता दुर्गा स्वरूप में भी आप देखते हैं कि समस्त देवी देवताओं की सम्मिलित शक्तियों का स्वरूप ही माँ दुर्गा है। वही माता पराशक्ति का सबसे प्रिय और सबसे शक्तिशाली स्वरूप भी। तो सारी शक्तियां जब मिल जाती हैं तभी माँ दुर्गा बनती हैं, यानी कि उसमें ब्रह्मा जी भी हैं, उसमें विष्णु भगवान भी हैं, उसमें शिव भी हैं, उसमें कार्तिकेय भी हैं, उसमें इंद्र आदि देवता भी हैं, उसमें समस्त ऋषिगण भी हैं, समस्त देवी शक्तियां हैं, समस्त सतीत्व को धारण करने वाली स्त्रियों की शक्तियां हैं। तो सारी शक्तियां मिलती हैं तभी माता दुर्गा। तो इनके अंदर सब जब मिलकर एक हो जाता है तो वही स्त्री तत्व है और वही स्त्री तत्व जो जगत का कल्याण करता है। इसीलिए सब तत्व मिलकर स्त्री तत्व में परिवर्तित हो जाता है। इसको और भी गहराई से अगर समझ सकते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि जैसे पुरुष और स्त्री जब आपस में मिलन करते हैं तो पुरुष का भी जो वीर्य है वह स्त्री के गर्भ में जाकर के स्त्री का ही अंश बन जाता है, वही स्त्री फिर नए जीव को जन्म। इस प्रकार हर एक चीज स्त्री में ही परिवर्तित हो जाती है, वही स्त्री जनन का कार्य करती है, इसीलिए वह जननी है, माता है और पूज्यनी। अब आगे बढ़ते हैं। आपने पूछा है और यह कंट्रोवर्शियल प्रश्न भी है और मूर्ख लोग ज्यादातर इस तरह के प्रश्न करते भी हैं, तो उनको उत्तर देने के लिए आपको मैं यहाँ पे अच्छे से समझा रहा हूँ कि आपने पूछा है कि भगवान शिव ने अपनी ही माँ से शादी क्यों की, ऐसा वो कहते हैं। देखिए, अगर किसी को यह बात पता नहीं है तो इसी तरह की वह बात करेगा। और धर्म ग्रंथों में जो भी बातें कहानी के रूप में बताई जाती हैं उनको जब तक आप किसी गुरु से प्राप्त नहीं करेंगे तब तक आप उसका अर्थ का अनर्थ निकाल लेंगे। तो ऐसा ही बहुत लोगों के साथ होता रहता है और ऐसी गलत चीजों को दूसरे धर्म वाले ज्यादातर आपको मूर्ख बनाने में प्रयत्न करते हैं। जैसे कि हम कैसे प्रश्न बहुत सारे देखते ही हैं कि गणेश जी का सिर हाथी का क्यों है, जानवरों की पूजा ये लोग करते हैं, और ऐसी बहुत सी मूर्खता वाली बातें बहुत लोग करते हैं। अलग-अलग शिवलिंग को लिंग के रूप में देखते हैं, ऐसी बहुत ही मूर्खता वाली बातें कई धर्मों में प्रचलित हैं हमारे धर्म को लेकर के। ऐसे ही ये प्रश्न भी है। तो चलिए सबसे पहले इसमें जानते हैं। देखिए, अगर आपको इस चीज को समझना है तो सबसे पहले आपको सहल, पहले स्थिति पे जाना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा परमात्मा पे। वह परमात्मा जो कि सदैव विद्यमान है, सर्वथा है, संपूर्ण है। अगर किसी व्यक्ति को ये जाना जाए कि वह कितना शक्तिशाली है, अगर उसके अंदर ये इच्छा पैदा हो जाए कि मैं कितना शक्तिशाली हूँ और मैं क्या करूँ कि जिससे मेरा खाली बैठे-बैठे कोई मनोरंजन नहीं हो रहा, तो कोई खेल की रचना आवश्यक है, तो वह परमात्मा खेल की रचना करना चाहता है और उस खेल की रचना अपनी सारी शक्ति को बाहर निकालने के बाद ही संभव होगी, जिसमें उस शक्ति जितनी उसके अंदर सारी शक्ति विद्यमान है, जब उसे वो बाहर निकाल लेता है तो फिर उस शक्ति से कहता है कि सुनो, मुझे अपने अंदर संभालो और मुझ तक उसी को पहुंचाना या वास्तविकता का बोध उसी को कराना, उसी को बताना जो ये बात समझ पाए कि वह स्वयं क्या है। और खेल में मैं बार-बार भूल जाऊंगा कि मैं वास्तव में कौन हूं। इसीलिए यह बताने का कार्य भी आपका होगा और उसे खेल से बाहर निकालने का भी कार्य आपका होगा। इस खेल की जो सर्वोच्च नियंता है, जो उनकी सारी शक्ति है ब्रह्म की, परमात्मा की संपूर्ण शक्ति, वही पराशक्ति है। अब उस खेल की रचना उन्होंने की, तब उन्होंने यह देखा कि अब हम दो तत्व हो गए, एक से दो हो गए हैं। अब ये दो तत्वों का, इसका मतलब दो तत्वों के मिलन से ही संपूर्ण स्थिति खेल की होनी चाहिए, तो त्रिदेव और त्रिदेवियों का स्वरूप होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात क्या है कि यह वह अवस्था थी जब शरीर नहीं था। शरीर जो है वो हड्डी और मांस का बना होता है और इसके अंदर काम, भावनाएं इत्यादि कई चीजें आती हैं। ये बहुत नीचे की चीज है। यह केवल मैथुन की क्रिया से जो उत्पन्न होने वाली चीजें हैं, ये केवल हड्डी और मांस की बनी हुई चीजों पे है। यानी कि आप अगर हड्डी मांस की बनी हुई चीजों को आध्यात्मिक ऊर्जा के स्तर के लेवल पे लेके जाएंगे तो वो आपको समझ में आने वाली नहीं है। लेकिन संसार को समझाने के लिए गृहस्थ जीवन उन महाशक्तियों का करना आवश्यक था, जिसमें हम ये मान के चलते हैं कि जब माता पराशक्ति ने यह कार्यभार स्त्री और पुरुष के रूप में पाठ करके, तो उसमें जैसे कि हम सब समझते हैं गॉड यानी जनरेटर, ऑपरेटर और डिस्ट्रॉयर, यानी कि उत्पन्न करने वाला, पालन करने वाला और संहार या स्थिति परिवर्तन करने वाला। तो इस तीन चीजों को बांटने के लिए उन्होंने तीन पुरुष और तीन स्त्री शक्तियों को बनाया। लेकिन इन तीन शक्तियों को बनाने से पहले की बात को समझना आवश्यक है। तो उन्होंने जब पुरुष शक्ति बनाई यानी ब्रह्मा, विष्णु और महादेव, तब वह इतने शक्तिशाली नहीं थे और इतना बड़ा कार्यभार उन्हें सौंपा गया। तो फिर माता पराशक्ति ने कहा कि आप अपने अंदर की ऊर्जा को तो जागृत कीजिए, क्योंकि आप स्वयं ब्रह्म ही हैं, लेकिन आप खेल में आ गए हैं और आपको अब एक कार्यभार दिया गया है, इसलिए आपको यह बात को समझना होगा। और ये बात आपको समझ में आएगी कैसे? यह समझने के लिए आपको अपने आप को समझना होगा कि आप ही ब्रह्म हैं, आप ही परमात्मा हैं। और यह जानने के लिए आपको अपने वास्तविक स्वरूप के अंदर देखना होगा, जिसको मैंने छुपा के रखा है, क्योंकि खेल की रचना में यही कहा गया था सबसे पहले। तो वो तीनों लोग अपने अंदर वो चीज को देखने की कोशिश करते हैं, इसीलिए भगवान विष्णु आंखें बंद करके आपको नजर आते हैं। जब वह कहीं लेटे हुए आपको नजर आएंगे, ब्रह्मा जी आंखें बंद करे हुए पद्मासन मुद्रा में, भगवान शिव भी आंखें बंद किए हुए अपनी पद्मासन मुद्रा में आपको नजर आते हैं। हर देवी देवता जो बड़े स्तर का है वो ऐसे ही आपको मुद्रा में नजर, यानी वो स्वयं को देखने की कोशिश कर रहे हैं, अपने परमात्मा स्वरूप को देखने की कोशिश कर रहे हैं। अब होता क्या है, शरीर ऊर्जा के कारण इन सब के अंदर कुंडलिनी ऊर्जा के रूप में जो शक्ति, यानी कि अभी तक आप समझ लीजिए जैसे ब्रह्म के अंदर पराशक्ति है, उसी तरह इनके अंदर भी पराशक्ति मौजूद है। अब ये पराशक्ति जो शक्ति है कुंडलिनी ऊर्जा के रूप में, यह जब इनको आभास हो जाता है और इस कार्य के लिए उन्हें सामर्थ्य और ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तब यह इन्हीं के पास प्रकट हो जाती हैं और बाहर निकल के आ जाती हैं। अब ये बाहर निकल के आती हैं तो ब्रह्मा जी को क्योंकि सबका निर्माण करना था, इसलिए उनकी शक्ति बाहर निकली ज्ञान के रूप में, क्योंकि रचना के लिए ज्ञान की आवश्यकता होती है। तो सरस्वती स्वरूप, गायत्री स्वरूप बाहर प्रकट होता है। इसी तरह आपका जब भगवान विष्णु को जीवन का सारा संचालन करना था, यानी कि पालन क्रिया करनी है, तो पालना है किसी भी जीव को, तो उसके लिए उन्हें चाहिए धन की आवश्यकता, समृद्धि की आवश्यकता, आपके जीवन के समस्त कार्यों की आवश्यकता। तो उसको लिए सभ्य बनना, सभ्यता का आवश्यक होना आवश्यक है, और वह सभ्यता और लक्ष्य को निर्धारित करना जीवन के, इसीलिए उनके साथ उनका जो लक्ष्य कुंडलिनी शक्ति के रूप में बाहर निकलता है ऊर्जा के रूप में, वह लक्ष्मी हो जाता है, क्योंकि लक्ष्य को केंद्रित करके ही लक्ष्मी पैदा होती और धन की देवी है, क्योंकि जीवन अगर आपको चलाना है तो धन की आवश्यकता होती ही होती है, पहली चीज है, इसीलिए उनकी शक्ति लक्ष्मी के रूप। और ठीक इसी की तरह भगवान शिव, क्योंकि भगवान शिव का कार्य है मारण। अब मारण का मतलब क्या है? मारण का यहाँ पे मतलब है अवस्था परिवर्तन। शरीर के रूप में प्राणी यह बात पूरी तरह जान जिन जब जीने लगता है तो वह भूल जाता है अपने आप को बुरी तरह से। तो उसे याद दिलाने के लिए कि तुम वास्तव में इस खेल में आए थे, तुम वास्तव में क्या हो, तुम इसके परे हो, इसके बाहर हो। खेल को समझो, खेल को बंद करना भी आवश्यक, वरना दिन भर अगर खेलते रहोगे तो भूल जाओगे कि तुम हो क्या। इसीलिए मृत्यु की आवश्यकता होती है, यानी कि अवस्था परिवर्तन की, शरीर का नष्ट हो और आत्म तत्व का बाहर निकलकर खुद को देखना कि अभी तक मैं इस खेल में शामिल था। तो यह कार्य के लिए शक्ति की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि भस्म करने के लिए, जलाने के लिए, नष्ट करने के लिए, अवस्था परिवर्तन के लिए सबको, जबकि वो अपनी इच्छा के विरुद्ध वो चाहेगा ही नहीं किसी का खेल बंद हो। जैसे छोटा सा बच्चा अगर कहीं खेल रहा हो, आप उसको कहेंगे कि खेल बंद कर, वो नहीं सुनेगा। आप क्या करेंगे फिर? बड़ी मुश्किल में अगर वो बड़ा जिद्दी है तो आप उसको पकड़ के ले आएंगे, वहां से उठा कर ले आएंगे, शक्ति का प्रदर्शन करेंगे उसके सामने। तो शिव के लिए शक्ति की आवश्यकता थी। तो भगवान शिव ने जब अंदर देखा और उनकी कुंडलिनी शक्ति जागृत हुई, तो वही उनकी कुंडलिनी ऊर्जा माता पार-, पार्वती के रूप में, जगदम्बा के रूप में, माता सती के स्वरूप में, जिन उनके कितने सारे नाम हैं आप जानते हैं, वह शक्ति बाहर निकल के अब इस शक्ति के साथ ही उन्होंने विवाह किया। यह विवाह को दर्शाना था, क्योंकि समाज में इस चीज को यह भी दिखाना है कि गृहस्थ जीवन कितना अनिवार्य है। समाज में अगर गृहस्थ जीवन को नहीं अपनाएगा तो समाज नष्ट हो जाएगा। इसीलिए आवश्यक था शादी होना या दिखाना समाज को। देखिए, शादी जैसी वहां पे कोई चीज होती नहीं है। ये ऊर्जा का लेवल का स्तर है। ये शरीर, ये हमारे शरीरों की तरह नहीं है, क्योंकि शरीर जो होता है वो तो नष्ट होने के लिए बना है, वो हड्डी और मांस का होता है, और इन सबके शरीर हड्डी और मांस के नहीं बने हुए हैं, ये ऊर्जा के शरीर हैं, ऊर्जामय शक्तियां हैं। इसीलिए सामर्थ्य में अनंत है, कुछ भी कर सकते हैं। जैसे शरीर की सामर्थ्य होती है कि भाई कुछ किलो ही उठा सकता है वजन, लेकिन भगवान शिव भाई पूरा का पूरा bramand उठा सकते हैं। तो वह ऊर्जा शरीर हो गई। ऊर्जा ही तो इतनी क्षमता रखती है कि वह कुछ उठाकर इधर उधर रख दे, या संहार करना हो तो अपने त्रिशूल से वह सबको भस्म कर दे, वह ऊर्जा ही नष्ट कर सकती। तो शक्ति की आवश्यकता थी। अब शक्ति भी आ गई। अब क्या हुआ, अब यहाँ पर समझने वाली बात है, ज़्यादातर लोगों के मन में कंफ्यूजन बड़ा जरा जल्दी आ जाता होगा। तो यहाँ पर सबको ये लगा कि माता पराशक्ति तो माता पार्वती ही हैं और इन्होंने अपनी माता से शादी कर ली। तो पहली बात तो मैंने बताया आपको कि उनकी ही कुंडलिनी शक्ति ऊर्जा बाहर निकल के आती है, और इसी कारण से जब वो काली स्वरूप धारण करती हैं तो उन्हें जमीन में लेटना होता है ताकि उनकी शक्ति अनियंत्रित ना हो जाए। अगर वो अनियंत्रित हो जाएगी तो bramand का नाश कर देगी। इसीलिए वो उनके पैरों के नीचे गिर जाते हैं, यानी कि वो जो ऊर्जा है वह छाती से बाहर निकले, क्योंकि अगर उनके त्रिनेत्र से बाहर निकल गई तो वो संसार को भस्म कर देगी, इसीलिए लेट जाते हैं। तो ये आध्यात्मिक अर्थ है उस चीज का। खैर, इस बात को अब आगे और समझिए। तो भगवान शिव की शादी होती है माता सती के रूप में, क्योंकि वो जान गए थे सती ही मेरी शक्ति के रूप में इन्होंने जन्म लिया है। अब सती के रूप में उन्होंने मानव शरीर तो धारण कर लिया, लेकिन उनके जो अंदर शरीर में जो मानवीय विकार थे वो आ गए। दक्षायनी थी, दक्ष के अंदर का जैसे घमंड होता है उनके अंदर भी था। तो इसकी कमियों को दूर करने के लिए माता पराशक्ति ने यह बात या इस खेल की रचना की कि सती को भस्म होना आवश्यक है। सती को उतनी तपस्या करना आवश्यक है जितने बड़े योगी भगवान शिव है, उस लेवल पर पहुंचना आवश्यक है, तभी यह जुड़ाव ऊपर तक पहुंच सकता है, तभी इन दोनों का मिलन हो सकता है और इस मिलन की शक्ति से bramand के संहार की जो क्रिया है वो चल सकती है। तो इसीलिए यह रचना की गई। तो भगवान शिव उस वक्त जब रोकते हैं माता पार्वती को सती के रूप में, तो सती उस वक्त जबकि इतनी शक्तिशाली नहीं थी, लेकिन माता पराशक्ति की यह लीला थी, तो वह उनके दश महाविद्या स्वरूपों में वहां पे प्रकट होकर दिखाती हैं और भगवान शिव को रोक दिया जाता है। तब भगवान शिव भी उनके आगे हार कर नतमस्तक हो जाते हैं कि उन्हें पता हो जाता है कि सती का भस्म होना तय है। सती भस्म होती हैं, अगले जन्म में पार्वती के रूप में प्रकट होती हैं। तो भगवान शिव की वही बात कि सती के अंदर जितने सारे दुर्गुण थे, अगर वह दुर्गुण इस समय भी पार्वती के अंदर हो गए तो मैं अपने कार्यों को सही से नहीं कर पाऊंगा, संहार का कार्य नहीं हो सकता। और संहार के लिए जितनी शक्ति और बड़ी ऊर्जा की आवश्यकता है, क्या एक मानव स्त्री के अंदर वो हो सकता है? पार्वती माता ने मनुष्य के रूप में जन्म लिया था। तब हुआ क्या कि भगवान की इस बात के लिए आप माता पार्वती को भीषण तपस्या करने की आवश्यकता थी, इसीलिए माता ने भयंकर तपस्या की। इतनी भयंकर तपस्या की त्रिदेव भी उनका भी आसन डोलने लगा और तब जाकर माता पराशक्ति ने अपनी ऊर्जा उनके अंदर डाल दी, माता पार्वती के अंदर, कि तुम अब देवी स्वरूप, दुर्गा स्वरूप हो जाओगी, क्योंकि जो मेरा प्रिय स्वरूप है, और तुम शक्ति का जब आवाहन करोगी तो ये शक्ति तुम्हें मिल जाएगी और तुम bramand में किसी को भी नष्ट कर सकती हो, किसी को भी समाप्त कर सकती हो। इसीलिए तुम्हारे अंदर पूर्ण काली तत्व मैं प्रदान करती हूँ, यानी कि जैसे काला रंग जो होता है वो सभी रंगों को अपने अंदर ग्रहण कर लेता है, सबको मिटा देता है, इसी तरह काली स्वरूप में तुम सबको मिटा सकोगी। तो ये जो दुर्गा स्वरूप, यह दुर्गा स्वरूप जो है वो माता पराशक्ति का अंश है। तो माता पार्वती माता पराशक्ति ही है, माता लक्ष्मी माता पराशक्ति ही है, माता सरस्वती माता पराशक्ति ही है, ब्रह्मा भी माता पराशक्ति हैं, विष्णु भी माता पराशक्ति हैं, भगवान शिव भी माता पराशक्ति हैं। लेकिन समझने वाले इन सब चीज़ों को नहीं समझ पाते हैं और इस तरह की मूर्खता वाली बातें करते हैं। अब इसी से अनुमान लगा सकते हैं आप कि यही स्थिति बिल्कुल भगवान राम की कथा में भी हमें देखने को मिलती है। जिस समय आप, जिन्हें माता वैष्णो देवी आज कहा जाता है, त्रिकुटा के रूप में जन्म लेती हैं, वह तपस्या करती हैं और तपस्या के बाद आज भैरवी स्वरूप धारण करके और उसके बाद जब भैरव उनके पीछे दौड़ता है तो उस समय उनका स्वरूप या शक्ति भैरवी के समान थी और उनकी तपस्या के आधार पर आखिरकार वह दुर्गा स्वरूप हो जाए, वो वैष्णो देवी कहलाती हैं। तो ये दुर्गा स्वरूप मिलता कैसे? यह भीषण तपस्या से अपनी ऊर्जा का असली महत्व समझने के बाद ही आपको प्राप्त होता है। ऐसा ही हर स्त्री के साथ है, वह भी दुर्गा बन सकती है, वह भी महान तपस्या करके अपने उच्चतम स्वरूप माता पराशक्ति के स्वरूप को जान सकती है और उनसे मिल सकती है। तो इसी वजह से यह मूर्खता वाले प्रश्न पूछे जाते हैं कि शिव जी ने क्या अपनी माँ से विवाह किया था? क्योंकि शक्ति को हम सब जगह एक जैसा ही देखते हैं, पर ऐसा नहीं है। मूल जो है वो पराशक्ति है और वही इन सब क्रियाओं को संपादित करने वाली हैं। सारे खेल की रचना वही करवाती हैं और उनके खेल को हर व्यक्ति को मानना पड़ता है। वही दुर्गा स्वरूप में प्रकट होती हैं तो जब समस्त देवी देवताओं की शक्तियां मिलती हैं। इसी तरह जिन्होंने तपस्या के माध्यम से उस स्वरूप को धारण करने की कोशिश की है तो उनको वह स्वरूप मिला है। तो इस बात को ही आपको समझाना है, तब उन्हें समझ में आएगा कि शिवजी ने अपनी ही ऊर्जा, जो कि उनकी ही ऊर्जा है, उनके साथ रहते हैं, उनसे अलग वो नहीं है। यानी शिव और शक्ति दोनों अलग बिल्कुल नहीं है, क्योंकि शिव जी का जो तपस्या है वही स्त्री स्वरूप में माता पार्वती हैं। भगवान विष्णु की जो तपस्या है, जो उनकी कुंडलिनी ऊर्जा है, वही माता लक्ष्मी है। और इसी प्रकार ब्रह्मा जी की जो उनकी ऊर्जा है, उनकी शक्ति है, वही सरस्वती गायत्री स्वरूपों में आप देखने पाते हैं। तो ये थे आज के कुछ प्रश्न जिनका मैंने उत्तर आप लोगों को दिया है। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। आप सभी का दिन मंगलमय हो। जय माँ पराशक्ति।